नमस्का किसान भाईयो मंडी भाव इंदोर यूटीब चैनल पर आपका भुद्बो स्वागत है मैं गोपाल सिंग चोहान आदेनांग 2 जनवरी 2013 हमें इंदोर 24 मंडी में चल भाईयो सबसे पहले आपको 9 वर्षे की भुद्बोर चुप कामना है और आज के हम प्याज की आव की बात करें तो पुराने प्याज की आवक वही 15 से 20 अरक के बीच में ही है और नए प्याज की आवक 35 से 30 अगटो की और बाकी मैंने आगे भाव तो बताया आई है तो वीडियो पुरा जरू देखेगा ताकि आपको सही भाव की जानकारी हो सकेगी वो चैनल पर पहली बारा है जरू कर लिजे ताकि आपको रोज यसे इन दो मंदी के अपडेट मिलती रहेगी चलिए देख लेते हैं आज की प्याज के भाव क्याज के साथ यहां देखेगा नवे प्याज से कॉलेटी जो किया सत्रा सो रुपते गुटा आप से भी की है सत्रा रुप प्रति के लोग इसाब से बहुत बहतरी कॉलेटी कि सान भाव यो पूरी तरह सुका माल है गिला नहीं है पत्ती भी निकल रहे इसकी साइज भी फूल साइज का माल भी है इसमें मीडियम भी है एक साथ सूपा कॉलेटी अब भी सब्सक्राइब करने का सोच रहो सब्सक्राइब जरू कर लिजे यहां देखें माल नहीं प्याची कॉलेटी जो किया साथे पंदरा सो रुपर दे गुंटे आप से भी का है पंदरा रुपे पचास पेसे परती किलो के साबसे साइज की बात कर तो मीडियम ही है इसमें तो हलका फुलका गोलटा भी है कॉलेटी ठिक ठाक है 1550 रुपे गुंटा आप से बिका आज यहां देखें में नहीं प्याची कॉलेटी जो किया 1600 रुपर दे गुंटा आप से साबसे नया प्याजी किसान भाई यो साइस की बात कर तो फुल साइस का माल भी है मीडियम भी है और हलका फुलका गोलटा इसमें कोलेटी बहुत बढ़िया है 1600 रुपति गुटाप से भी काज यहाँ देख से में प्याज के कोलेटी जो कि आद 1300 रुपति गुटाप से भी की है 13 रुपति के लोगे साबसे प्याज है किसान भाई यो साइस तो मीडियम ही है पकि इसकी पत्ती बहुत बढ़िया है कदर भी ठीक टाक है 1300 रुपति गुटाप से भी काज आप देख सकते हैं कोलेटी यहां देख सकते हैं कोलेटी पत्ती तो कमजोर ही सही साइस ठीक टाक इसकी बढ़िया है एलर भी ठीक टाक है 1000 रुपति कुटाप से भी काज आप देख सकते हैं कोलेटी यहां देख सकते हैं कोलेटी जो किया 900 रुपति कुटाप से भी की है 9 रुपति के लोग हिसाब से साइज भढ़िया है, फुल साइज का माल भी है, मिडियम भी है, बाकि पत्ती कमजोर हलका फुलका माल दागी भी है इसमें, आप देख सकते है कॉलेटी, 900 रुपति गुटे आप से पिकाज, यहाँ लिसे नुबे प्याच शेकॉलेटी, जो क्या 700 रुपति गुटे आप से साथ पुर्परती किलो के साब से, इसमें कार्बन और मिश्ची वाली समस्या बहुत खिसान बाईयो, पत्ती भी कमजोर है, और विसे प्याच को आट नुँ मेने होई गए है, तो मिश्ची वाली समस्या आम बात है ही सही, आप देख सकते है कॉलेटी,